कासकंज बिहार चुनाव जीतने के बाद उत्तर प्रदेश में बीजेपी विधान सभा 2022 की तियारियों में जूट गई है प्रदेश में संगठन विस्तार हेतु जिम्मेदारियों का सिलसला जारी हो चुका है जिसको लेकर संगठन के विस्तार करम में ब्रज प्रांतिय अल्प संख्यक मोर्चा के अध्यक्ष की घोशना की गई जानकारी के अनुसारिसी करम में बीते दिनों मुहमद इबरत हुसैन के आवास पर एक कारकरम का आयोजन किया गया जिसमें मिशन के परदेश विस्तारक आतिंदरपाल सिंग ने एक शिरकत कर मुहमद इबरत हुसैन को ब्रज प्रांत अध्यक्ष की जिम्मेदारी सौंपी उन्होंने कहा संगठन आपके हाथ में है किसी पर भी जुल्म होने नहीं दिया जाएगा हिंदू, मुसलिम, सिख, हिसाई सब आपस में भाई, भाई हैं, हम सबको मिलकर योगी जी को दुबारा 2022 में सी-म बनाना है उन्होंने मुहमद इबरत हुसैन को ब्रज प्रांत में आने वाले स्तारा जिलों में जल से जल संगठन का विस्तार करने को कहा मुहम्माद इबरत हुसेन का फूल मालाओं से स्वागत किया वहीं कारिक्रम में मौजूद लोगों का भी फूल मालाओं से स्वागत किया गया मुहम्माद इबरत हुसेन ने जिम्मेदारी लेते हुए कहा संगठन के प्रती मेहनत लगन से संगठन का विस्तार करूंगा मिशन योगी अगेन 2022 को सफल बनाते हुए दुबारा CM 2022 में योगी ही होंगे प्रदेश विस्तारक अतिंदरपाल सिंग के साथ आई प्रांत महामंत्री मुनेंदर कुमार साहू एवंजिला प्रभारी कासकंच जै गोविन साहू का फूल मालाओं से जोड़दर स्वागत किया गया आज ये मीटिंग की गई है क्या उद्देश रही है इस मीटिंग का उद्देश है जो हमारे द्रेश रांत के अध्यक्स है इबरत खान इस मीटिंग से क्या क्या चंदेज दिया जा रहा है किस तरह से मीटिंग समाज में जो है योजी जी मोडी जी की योजना का विश्टार्ट से समया लोगों को बताना है और जो जिल लोगों को लाव नहीं मिलाए नियुक्त उनको उनके लिए लाव दिलवाना है और हम जो है प्रदेश विस्तारक अचेंदर पालशी में अब मेर्ट देश से आया हों मिशन योगी अगेंस्टिय मुट्वत्वेश द्वाइब हम जो है इसन के लिए आगे बढ़ाने के लिए निसन के लिए हम जो है सबस्ता अविहान के लिए यहां आए अचाई यह जो इनको इबरत हुसेंद को जो आपने जम्मेदारी दीए चैक् जवारा है अलीघड है इसाबा है वास बेंज है बनाई हूं है इस तरह जोगा सक्थरे जो रिए अधिए अजय व्याइए अजय दो